नमस्कार दोस्तों, मैं हूं नवीन कुमार। आज की कहानी मुंबई के Vasai की है। 26 जुलाई 2021 की ये वारदात है। मुंबई के पास ही Vasai इलाका है। Vasai के भूई गांव बीच पर कीचड़ में लोगों को काले रंग का एक बड़ा सा सूटकेस पड़ा मिलता है। स्थानीय लोगों की नज़र इस सूटकेस पर पड़ती है और वे तुरंत पुलिस को सूचित करते हैं। पुलिस फौरन मौका ए वारदात पर पहुंच जाती है। पुलिस जब सूटकेस खोलती है और जो दृश्य दिखाई देता है वह बेहद डरावना होता है। सूटकेस के अंदर एक सिर कटी लाश होती है जो एक लड़की की थी और यह नज़ारा देखकर पुलिस भी सन्न रह जाती है। फॉरेंसिक टीम को बुलाया जाता है। टीम सूटकेस और लाश की बारीकी से जांच करती है ताकि कुछ सुराग मिल सके। इसके साथ ही इलाके में लगे सीसीटीवी कैमरों की फुटेज खंगाली जा रही थी और आसपास के लोगों से भी पूछताछ की जा रही थी। पहली ही नजर में यह साफ हो जाता है कि यह मामला कत्ल का है। Vasai पुलिस फौरन आईपीसी की धारा 302 के तहत कत्ल का केस दर्ज कर मामले की छानबीन शुरू कर देती है। लड़की की पहचान अभी तक नहीं हो पाई थी। पुलिस ने मामले की गहराई से जांच शुरू कर दी थी और इलाके को चारों तरफ से घेर लिया था। आसपास के इलाके में रहने वाले लोगों से पूछताछ की जा रही थी, लेकिन लाख कोशिश के बावजूद और कई महीने गुजर जाने के बाद भी पुलिस के हाथ खाली ही रहते हैं। इस बीच पुलिस सूटकेस और लाश पर मौजूद कपड़े वगैरह की अलग अलग तस्वीरें उतारकर उसके पोस्टर बनाकर पूरे महाराष्ट्र में फैला देती हैं, ताकि कहीं से भी अगर कोई इन तस्वीरों को देखकर पुलिस से संपर्क करे तो तफ्तीश आगे बढ़ाई जा सके। लेकिन पुलिस की इन कोशिशों का भी कोई फायदा नहीं होता। हार कर पुलिस लाश का पोस्टमार्टम करवाती है और उसके कुछ डीएनए सैंपल सुरक्षित रखकर मामले में कोई सुराग मिलने का इंतजार करने लगती है। इस तरह पूरा एक साल गुजर जाता है, लेकिन पुलिस को इस लाश के सिलसिले में कहीं से कोई खबर नहीं मिलती। लेकिन एक दिन अचानक नाला सोपारा की अचोल थाना पुलिस से एक कॉल आता है और वो कहते हैं कि जो लाश आपको Vasai में मिली थी उस लाश की पहचान हो गई है। उसका नाम सानिया है। उसके घर वालों को आपके थाने में भेज रहा हूं। आधा एक घंटे के बाद सानिया के परिवार वाले Vasai पुलिस थाने आते हैं। परिवार वाले पुलिस को बताते हैं कि हम कर्नाटक के बेलगाम के रहने वाले हैं। साल भर से सानिया की कोई खबर नहीं आई तो हम मुंबई आ गए। असल में सानिया शेख नाम की लड़की की शादी मुंबई के ही नाला सोपारा के रहने वाले आसिफ शेख के साथ हुई थी। सानिया के मां बाप की बचपन में ही मौत हो गई थी और उसे उसके चाचा चाची ने पाला था। पिछले एक साल से उसके चाचा अपनी भतीजी से फोन पर बात करने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन उसका फोन स्विच ऑफ आ रहा था, जबकि उनका दामाद आसिफ हर बार अपने ससुराल से फोन आने पर रॉन्ग नंबर बताकर फोन काट देता। मुंबई आने के बाद जब सानिया के घर वाले जब नालासोपारा में सानिया के ससुराल गए।
तो ये जानकर हैरान रह गए कि आसिफ और उसका परिवार अब वहां रहता ही नहीं है। हालांकि इसके बाद काफी मशक्कत करके सानिया के चाचा जावेद शेख अपने दामाद आसिफ की मां से बात करने में कामयाब हो गए और आसिफ की मां ने उन्हें ये बता दिया कि अब वो नालासोपारा की प्रॉपर्टी बेचकर मुंब्रा शिफ्ट हो गए हैं और वहीं रहते हैं। अब सानिया के चाचा जावेद और बाकी रिश्तेदार मुंब्रा में उसके ससुराल पहुंचे। वहां उन्होंने सानिया और आसिफ की छोटी सी बेटी अमायरा को तो घर में देखा, लेकिन सानिया कहीं नजर नहीं आई। जब उन्होंने अपनी बेटी के बारे में उसके ससुराल वालों से पूछा तो ससुराल वालों ने जवाब दिया कि सानिया के शादी के बाद भी किसी से रिश्ते थे और वो अपने उसी बॉयफ्रेंड के साथ घर से फरार हो गई। ये सुनकर लड़की के घर वालों को बड़ा धक्का पहुंचता है। वे हैरान रह जाते हैं, लेकिन उन्हें इस बात पर उनको यकीन नहीं होता कि उनकी बेटी ऐसा कर सकती है। अब सानिया के घर वालों ने पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। उनकी शिकायत पर नालासोपारा की अचोल थाना पुलिस ने 19 अगस्त 2022 को सानिया की गुमशुदगी की रिपोर्ट लिखी और नए सिरे से मामले की जांच शुरू कर दी। घर वालों ने लाश के साथ मिले कपड़ों वगैरह की भी पहचान कर ली। इस तरह पुलिस अब साल भर पहले मिली सिर कटी लाश की पहचान पता कर चुकी थी, लेकिन अभी उसके लिए यह पता करना बाकी था कि आखिर सानिया का कत्ल किसने किया और क्यों। लिहाजा पुलिस ने उसके घर वालों की शिकायत पर सबसे पहले सानिया के ससुराल वालों को ही पूछताछ के लिए बुला लिया। ससुराल वालों ने पुलिस के पास भी सानिया के घर से भाग जाने की वही कहानी दोहराई और कत्ल पर हैरानी जताने लगे। लेकिन अब सानिया के घर वालों के साथ साथ पुलिस को भी लगने लगा था कि हो ना हो इस कत्ल में सानिया के ससुराल वालों का ही हाथ है। लेकिन पुलिस ने किसी को भी गिरफ्तार करने से पहले मामले की पूरी तरह जांच कर लेना ठीक समझा। पुलिस ने सानिया के पति आसिफ और उनकी नन्ही सी बेटी अमायरा के डीएनए सैंपल कलेक्ट कर लिए। सानिया की लाश से उसका डीएनए सैंपल पहले ही लिया जा चुका था और जब इन सैंपल की रिपोर्ट आई तो ये साफ हो गया कि Vasai के बीच पर मिली वो सिर कटी लाश सानिया की ही थी। सानिया का साल भर पहले ही कत्ल किया जा चुका था, लेकिन कातिल को पकड़ना अभी बाकी था। पुलिस ने एक बार फिर सानिया के पति को पूछताछ के लिए बुलाया। उसने पहले तो पुलिस को तमाम झूठी सच्ची कहानियां सुनाई, लेकिन फिर जैसे ही पुलिस ने उससे सख्ती की और आखिरकार वो टूट गया। उसने मान लिया कि उसी ने अपने घर वालों के साथ मिलकर अपनी बीवी सानिया की जान ली थी और उसकी सिर कटी लाश Vasai भुई गांव बीच पर फेंक आया था, जबकि लाश की पहचान ना हो, इसलिए उसका सिर उन्होंने खानीवाड़े की खाड़ी में फेंका था।
यही वो दिन था जब लोग खुदा की राह में कुर्बानी दे रहे थे। तब आसिफ और उसके परिवार ने सानिया का कत्ल किया था। इस रोज जब पूरी दुनिया बकरीद की खुशियां मना रही थी, तब आसिफ के घर वाले पूरी प्लानिंग के मुताबिक अपनी बहू की जान ले रहे थे। उन्होंने बकरीद के बहाने सानिया की छोटी सी बेटी अमायरा को पहले ही उसकी बुआ के घर भेज दिया था। फिर आसिफ, उसके पिता हनीफ और आसिफ के भाई यासीन ने मिलकर पहले सानिया के हाथ पांव बांधकर उसे पानी के टब में डाल दिया और डूबने से उसकी जान चली गई। इसके बाद सबूत मिटाने के लिए आसिफ और उसके पिता हनीफ ने खुद अपने हाथों से सानिया का सिर काटकर धड़ से अलग कर दिया। फिर सिर और धड़ को अलग अलग जगह फेंकने की प्लानिंग की। उन्हें पकड़े जाने का डर कुछ इतना ज्यादा था कि सिर काटने के बाद भी आसिफ ने पहले हेयर ट्रिमर से सानिया के सिर के बाल हटा दिए और फिर उसके चेहरे पर होंठों के करीब मौजूद एक तिल को भी काट कर निकाल दिया, ताकि अगर कहीं कटा हुआ सिर भी पुलिस के हाथ लग जाए तो उसकी पहचान मुमकिन ना हो। इसके बाद आसिफ ने अपने भाई यासीन के साथ मिलकर उस सिर को एक बाइक पर ले जाकर खानीवाड़े की खाड़ी में ले जाकर फेंक दिया। फिर धड़ को निपटाने के लिए आसिफ ने अपने कैब ड्राइवर बहनोई यूसुफ को घर बुलाया और फिर धड़ को एक बड़े से सूटकेस में पैक कर Vasai भुई गांव बीच ले जाकर फेंक दिया। बेशक इस वारदात के छह दिनों के अंदर ही सानिया की सिर कटी लाश बरामद हो गई, लेकिन पहचान न होने और किसी भी घर वाले के सामने नहीं आने की वजह से करीब साल भर तक ये मामला अनसुलझा रहा। लेकिन आखिरकार जब उसके चाचा ने पुलिस में रिपोर्ट लिखवाई तो सानिया के कत्ल की रोंगटे खड़े करने वाली ये सच्चाई सामने आ गई। पुलिस ने इस खौफनाक साजिश का खुलासा कर कातिलों को तो जेल की सलाखों के पीछे पहुंचा दिया था, लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही था कि आखिर एक परिवार ने इतनी बेरहमी के साथ अपनी बहू की जान क्यों ले ली और साल भर तक ये राज बाहर क्यों नहीं आया। तो जब तफ्तीश में इन सारे सवालों के जवाब सामने आए तो हर कोई हैरान रह गया। पुलिस के सामने आसिफ और उसके घर वाले अपना गुनाह कबूल कर चुके थे, साथ ही ये भी कबूल कर चुके थे कि कैसे उन्होंने हैवानियत की सारी हदों से आगे निकलकर सबूत मिटाने के लिए न सिर्फ सानिया का सिर काट कर धड़ से अलग कर दिया, बल्कि कटे हुए सिर के बाल काटे और यहां तक कि चेहरे पर मौजूद तिल तक उखाड़ लिया। लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही था कि आखिर एक परिवार ने ऐसी गिरी हुई हरकत की ही क्यों? असल में एक बच्ची को गोद देने के लिए यह पूरी खूनी साजिश रची गई थी। दरअसल आसिफ के घर वाले आसिफ और सानिया की बेटी अमायरा को किसी और को गोद देना चाहते थे। आसिफ की बहन यानी सानिया की ननद की शादी को कई साल हो चुके थे, लेकिन उन्हें कोई बच्चा नहीं था। ऐसे में जब आसिफ और सानिया के घर में अमायरा ने जन्म लिया।
तो घर वालों ने तय किया कि वो भी इस बच्ची को अपनी बेटी को गोद दे देंगे और उनकी बेटी ही बच्ची की परवरिश करेगी। लेकिन किसी भी दूसरी मां की तरह सानिया के लिए यह फैसला करना इतना आसान नहीं था। उसने अपनी बेटी अमायरा को खुद से अलग करने से साफ मना कर दिया और बस यही वो बात थी जिसने पूरे ससुराल को सानिया का दुश्मन बना दिया। अब सानिया पर जुल्मो सितम की शुरुआत हो गई और फिर एक दिन वो भी आया जब उसका कत्ल कर दिया गया। आसिफ और उसके घर वालों ने सानिया का कत्ल पूरी प्लानिंग के साथ किया। कत्ल के लिए उन्होंने बकरीद का दिन चुना। बकरीद के बहाने सबसे पहले उन्होंने सानिया की बेटी अमायरा को उससे अलग कर उसकी उसी बुआ के घर भेज दिया, जिसे वो अमायरा को गोद देना चाहते थे। इसके बाद तय प्लानिंग के मुताबिक पहले उन्होंने सानिया के हाथ पैर बांधकर उसे पानी में डुबोकर मार डाला और फिर सबूत मिटाने के लिए लाश के टुकड़े तक कर डाले। किसी को कत्ल बारे में कानों कान खबर ना हो, इसीलिए उन्होंने सिर्फ सर और धड़ को अलग अलग जगह फेंक दिया था। इस कत्ल की साजिश को छुपाने की खातिर ही वो लोग चुपचाप नालासोपारा वाला मकान बेचकर वहां से चले गए। हद देखिए कि सानिया की लाश निपटाने के लिए उन्होंने अपने घर के उसी दामाद को कैब लेकर आने को कहा, जिसे वो सानिया की बेटी गोद देना चाहते थे। लेकिन इतनी कोशिश करने और सबूत मिटाने के लिए इतना दिमाग लगाने के बावजूद आखिरकार आसिफ और उसके घर वाले पकड़े गए। वैसे इस केस को सुलझाने में Vasai पुलिस के रोल की भी तारीफ करनी होगी, जिन्होंने सिर कटी लाश की न सिर्फ अलग अलग तस्वीरें खींचकर रख ली थीं, बल्कि जरूरत के लिए डीएनए सैंपल भी सुरक्षित रख लिया था और आखिरकार यही चीजें कत्ल के खुलासे की वजह बन गईं और असली कातिल कानून के शिकंजे में फंस गए। इस खौफनाक घटना की जांच में Vasai पुलिस ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और आखिरकार कातिलों को गिरफ्तार कर लिया गया। इस घटना का सबसे बड़ा कारण सानिया की बेटी अमायरा को गोद देने का विवाद था। सानिया ने इस बात से इनकार कर दिया, जिससे उसके ससुराल वालों ने उसे अपना दुश्मन मान लिया और इस घिनौने अपराध को अंजाम दिया। आज की कहानी आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताना। Crime की दुनिया से जुड़ी ऐसी ही दिल दहला देने वाली कहानियों के लिए हमारे साथ लगातार जुड़े रहें।